सो फ्रेंड्स आज किस वीडियो में कंपैरिजन करने वाले हैं सामसंग गैलेक्सी M01S का और यह दूसरा मेरे पास जो फोन है वो है है Realme C3 काफी पुराना फोन है इसके वारे में आप लोगों को मैं पहले ही बता चुका हूं और वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिपेस्ट करना चाहूंगा अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लेजी साथ ही बेल अब हम बात करते हैं । अब हम बात करते हैं के भारे में साथ मैंने यूजव करने के बाद इसमें जो प्रॉब्लम चैनल की है अगर बात करने तो इसके जो बॉडी वगर घ büy थोड़ी से खराब हो चुकी बिना कवर योज़व massa नहीं है कि मैंने इसको कवर से स्तमाल नही वह काफी उतर बुतर गई है दूसरी प्रॉब्लम क्या है गाईज इसकी जो डिस्पले है वह उतनी अच्छी नहीं है जो है जितनी अच्छी समसंग ही है आप इसमें अगर वीडियो शूट करते हो रियल में C3 में तो आप जो है उस समय फोन में उतनी अच्छी क्वालिटी नहीं दिखती है लेकिन वही वीडियो जब आप किसी दूसरे फोन में डाल कर देखते हो जैसे सेंड करती मैंने अपने आइफोन 6S में तो वहां पर जो क्वालिटी दिखती हो काफी अच्छी होती है शूट अच्छा करता है लेकिन यह दिखा नहीं पाता यह इसमें जो ह इसमें आपको जो है साड़े चार से या बहले सो तीस मेंज की बैटरी मिल जाएगी अब बात करते हैं दा इस दोनों के प्रोसेसर की तो इसमें काफी प्राना प्रोसेसर लगा इसमें नया प्रोसेसर है हीलियो जी 75 है साय मैं गन्फर्म नहीं हो सौरी उसके लिए और बात करें इसमें तो आपको इसमें भी 13 प्लस 2 Megapixel का रियर कैमरा प्लस 5 Megapixel का फ्रेंड कैमरा मिल जाता है कि दोनों में फोन की जो है गाइस बात को नहीं स्पीड की तो अभी आप लोगों के स्पीड ही टेस्ट करके देखता हूं दोनों में तीन जीबी की रहे में और 32GB नहीं है तो वरन टू थ्री दोनों में दोस्तों 4G जीओ सिम चल रहा है यहां पर देख सकते हो आपको जो है यह रियल मी काफी पीछे रह गया है और सैमजंग आगे निकल गया है बात करते हैं अब यूटूब की तो यूटूब खोलते हैं गा इस दोनों ही फोन में और य हुआ इसमें आपको जो है हमेशा जो है थोड़ा सा रियल्मी थोड़ा सा था सर्व निकला है और अपने साब से देख सकते होए अब यह जो है को यह नया है used फोन दोस्तों काफी फास्ट चलते हैं दोनों ही क्योंकि प्राइस के हिसाब से ठीक कह सकते हो यह बुरे फोन नहीं है और अब ही हम ओपन करने जा रहे हैं गाइस में जो है माईजियो एप नहीं गोलेंगे उसमें तो हम खोलते हैं इस फोन में जो है नहीं करती है कि इस प्राइस यह फोन भाइथा जब लॉण्च हुआ था रियल में सी थरी साड़े साथ दाशार रुपए में लेकिन इस समय प्राइस प्राइस साड़े और यह फ़ोन लॉप भी फोन ऐसे वह सब हो दूद्र नहीं करते की दोनों यह यूई-डैप चार्जर रहे हैं और दोनों में आपको headphone जाए भी मिल जाएगा ये फोन काफी लंबा है इससे realme c3 काफी बड़ा लगता है काफी क्या थोड़ा सा बड़ा है इससे आप लोग चेक कर सकते हो सो दोनों ही time पे खुले लेकिन आपको इसमें fingerprint नहीं मिलता है इसमें आपको fingerprint unlock मिल जाता है सो डिस्प्ले के मामले में आप जब कोई वीडियो बगरा देखोगे तो आपको इसमें अच्छी तरह दिखेगी लेकिन इसमें उतना अच्छा नहीं दिख पाएंगे आप लोग अपने हिसाफ से choose कर सकते हो सो वीडियो जदा लंबी नहीं करते हैं सिर्फ यहीं तक हैंट करते हैं इस वीडियो से जड़ा कोई सवाल है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो रही बात गेमिंग बगरा की तो गेमिंग तो आज कल कोई PUBG था वो भी बिचारा चला गया अब क्या टेस्ट करें इसमें नॉर्मल गेम तो दोनों ही फोन में आप आराम से खेल सकते हैं फ्री फायर वगरा दोनों में ही अच्छे चलेंगे 3GB RAM इसमें भी है 3GB RAM इसमें भी है उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आओगा अगर पसंद आओ तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए इस वीडियो से जोड़ा कोई सावाल है तो आप कमेंट करें जरू पूछे वीडियो देखने के लिए बहुत बहु कि कि नहीं दो मिलेवाड से भी बहुता है एखने ऑल्दि लातो आपसने के दूदध प्लावाड येजियो को ब्णा इस वीडियो भी अर्वाषन को टूदसे कीजियो आप क्या नहींड़ा को वीडियो